समस्याओं का बोज एक प्रोफेशर कक्षा में दाकिल वे उनके हाथ में पाने से बरा एक गिलास था उन्होंने उसे बच्चों को दिखाती हुए पूचा यह क्या है चातरु ने उत्तर दिया गिलास प्रोफेशर ने दोबारा पूचा इसका वजन कितना होगा उत्तर मिला लगबग सोज डेट सोगरा उन्होंने फिर पूचा अगर मैं इसे थोड़ी देर ऐसे ही पकड़े रहूं तो क्या होगा चातरों ने जवाब दिया कुछ नहीं अगर मैं इसे एक घंटे पकड़े रहूं तो प्रोफेशर ने दुबारा प्रशन किया चातरों ने उत्तर द कहा आपकी नसों में तनाव हो जाएगा नसें स्वेधन शुन्य हो सकती हैं जिससे आपको लगवा हो सकता है प्रोफेशर ने कहा बिलकुल ठीक अब यह बताओ क्या इस दोरान इस ग्लास के वज़न में कोई फरक आएगा जवाब था कि नहीं तब प्रोफेशर बोले यही नियम हमारे जीवन पर भी लागू होता है यदि हम किसी समस्या को थोड़े शमय के लिए अपने दिमाग में रखते हैं तो कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन अगर हम देर तक उसके बारे में सोचेंगे तो वह हमारे दैनिक जीवन पर असर डालने लगेगी हमारा काम और प दुखी जीवन के लिए आवशक है कि समस्याओं का बोज अपने सिर पर हमेशा नहीं लादे रखना चाहिए समस्याओं सोचने से नहीं हल होती सोने से पहले सारे समस्यायुक्त विचारों को बाहर रख देना चाहिए इससे आपको अच्छी नीद आएगी और आप सुबैत पत्रों ताजा रहेंगे शिक्षा समस्याओं को लेकर अधिक प्रेशान नहीं होना चाहिए इससे हमारा नुक्षान ही होता है अगर वीडियो अच्छी लोगी तो प्लीज प्लीज लाइक कर देना और चैनल को सस्क्राइब कर देना हरे कृष्ण